देर इस्टुएंट्स, माइसेल्फ पंकस तलवार, प्री मेडिकल कोचिंग से जुड़े वे मिरको 17 साल होगे हैं, इन लास्ट सेवंटीन इयर्स में मैंने बहुत सारे स्टुएंट्स को अपनी आँखों से मेडिकल कॉलेजिस में जाते वे देखा है, आप देखेंगे इंडिया के डिफरेंट मेडिकल कॉलेजिस जैसे एम्स, जिपमर, वर्दा, SMS, MGM इंदोर, बहुत सारे डिफरेंट कॉलेजिस के अंदर, हमारे द्वारा पढ़ाएवे बहुत सारे स्टुएंट्स, सलेक्टिर स्टुएंट्स अभी MBBS की स्टड़ी कर रहे हैं। मैं उन सभी स्टुएंट्स को देखते वे अभी तक आया हूँ और उसके अकॉर्डिंग आप सभी को ये सजेस्ट करना चाहूँगा, कि येर लॉंग जब आप यहाँ पर तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो किन-किन पॉइंट्स पर आप ध्यान रखें, जिससे आप डेफिनेटली सक्सेस गेन करकर यहां से जाएं। तो सबसे पहला पॉइंट तो मैं ये कहना चाहूँगा, कि आपके पास कोचिंग की स्टेडी आवर्स के साथ साथ सेल्फ स्टेडी आवर्स अच्छी होना बहुत ज़रूरी हैं, इसी पॉइंट को ध्यान में रखते वें, तीन साल पहले हम लोग केरियर पॉइंट जोइन किया, और इस्टुएंट को ज़्यादा सेल्फ स्टेडी का टाइम मिल सकें, उसी के अकॉर्डिंग हम सबने मिलकर, अपने स्टेडी प्लान को, अपनी कोचिंग प्लान को इस टाइब से डिजाइन किया, कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सेल्फ स्टेडी का टाइम को जादा से जादा study का time दिया और उसी के बिहाब पर year by year हमारे result बढ़ते चले गए very first year career point पर 202 students AI PMT में select हुए उससे next year 46% की growth के साथ 297 students select हुए और definitely मैं confidence के साथ कह सकता हूँ कि इस साल भी बहुत ही जबर्दस result हम लोग produce करेंगे एक तो बात हुई self study time students के पास maximum होना चाहिए और दूसरा study के अंदर student को NCRT को जरूर follow करना चाहिए क्योंकि last जितने सालों से देखते हुए हमारे हैं कि जो AI PMT का paper है जो अब NEET के नाम से जाना जा रहा है वो totally NCRT based होता है तो NCRT में maximum student NCRT bio follow करते हैं लेकिन मैं ये suggest करूँगा कि NCRT physics, NCRT chemistry भी जरूर follow करें मैं खुद physical chemistry deal करता हूँ physical chemistry के सारे topics में deal करता हूँ तो भई इसमें ये भी जरूरी है कि topics interlink होकर question आते हैं जैसे aims के अंदर accession region वाले question तो interlink होकर आते हैं तो आप NCRT को जरूर follow करें जिससे accession region के question आप लोग बहुत अच्छे से grip ला सकें तीसरा point मैं ये कहना चाहूँगा कि classroom के अंदर जब आप coaching के अंदर classroom में बैठे हैं तो बहुत attentive होकर class को attend करें हम लोग यहाँ पर इसी type का atmosphere रखते हैं batch strength भी इसी type की रखते हैं बही overcrowded batch होगा तो आपका attention proper कभी नहीं जा सकता लेकिन batch strength proper होती है इस वज़े से आप proper class के अंदर attention करते हैं lecture भी आप पर proper attention कर सकता है तो मैं यह suggest करूँगा कि class के अंदर पूरा attentive होकर lecture सुनें जिससे वो आपके concept किलियर करें आपकी grip topic पर अच्छी आ सकें तो यह सब point आप लोग अपनी year long study के अंदर ध्यान रखें Thank you